भाई application मेरे को यहाँ पर 50,000 रुपए के limit मिल चुकी है जैसे कि दोस्तों आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो दोस्तों मेरे को यहाँ पर इस loan application मेरे को यहाँ पर limit मिली है जो दोस्तों मेरे यहाँ पर जो मेरे मेरे ईमाई होने वाली है 19,845 रुपए गी मेरे यहाँ पर इस loan application मेरे को यहाँ पर limit मिली है मैंने उस limit को अभी यहाँ पर अपने बेगокओं में अगर में ट्रांसपर करता हूँ तो भाई मेरे पास में जो EMI होने वाली है 19,845 रुपेगी मेरे यहाँ पर 3 EMI मेरे पास में यहाँ पर होने वाली है भाई लोन अप्लिकेशन एकदम बिल्कुल से जैन्वन लोन अप्लिकेशन होने वाली है दोस्तों यहाँ पर RB और NBIP से लोन अप्लिकेशन यहाँ पर होने वाली है एकदम के एकदम यहाँ पर सांदार लियो अप्लिकेशन यहाँ पर होने वाली है अगर भई आप यहाँ पर loan लेना चाते हो प्रसand loan लेना चाते हो वी दोस्तों यहाँ पर आधारकार और pen card के basis पर तो यह loan है प्लीस आपके लिए बिल्कुल best हो सकती है किको दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि आपको यहाँ पर किसी परकार का आपको यहाँ पर bank statement नहीं चाहिए किसी परकार का आपके पास में यहाँ पर कोई भी income proof नहीं चाहिए किसी परकार की आपके पास में यहाँ पर कोई भी salary slip नहीं चाहिए other loan company में क्या होता है कि आपको कुछ नो कुछ आपको देना पड़ता है चाहे तो दोस्तो आप महाँ पर bank statement देना पड़ता है या फिर दोस्तो महाँ पर क्या हो देना पड़ता है आपको sell easily महाँ पर देनी पड़ती है बर दोस्तो आज की जो वीडियो होने वाली है जो application यहाँ पर होने वाली है इसमें दोस्तो आपको कुछ नहीं देना है यहाँ पर कोई भी income proof नहीं देना है किसी भी परकार आपको यहाँ पर कोई भी bank की statement नहीं देना है दोस्तो इस वीडियो में दोस्तो अप्लिकेशन जो मैं बताने वाला हूँ दोस्तो बहुती सांदार अप्लिकेशन यहाँ पर होने वाली है आर्बी और एने विपसर रिस्ट्रेट अप्लिकेशन होने वाली है दोस्तो पूरा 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 विदाव टाइमएस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो भही मेर पास में यहां पर जो लिमिट मिली एढ़ो previous आपको यहां पर बता देता हूँ 50,000 श कर न न कको लिमिल एता है जो भही मेर पास में यहां पर टरनोर, जो देखने को मिल है जो दोस्तो इसकी pros sehefees रहने वाली है तीर परसेंट से लेग तक आपके ऊपर यहाँ पर proscent fees लग सकती है वो दोस्तों आपको depend करते हैं कि कि आपको यहाँ पर कितने limit आपको मिल सकती है और दोस्तों बात करें इसकी यहाँपर documentation की यहाँ पर दोस्तों आपके पास पैन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक की statement वैसे दे रखा है यहाँ पर कोई भी requirement नहीं है वो दोस्तों मैं अभी आपको यहाँ पर apply करके आपको दिखाने वाला हूँ तो भी मैं इसका यहाँ पर एक बार आपको about section यहाँ पर check out करवागा देता हूँ तो भी मैंने यहाँ पर application का दोस्तों यहाँ पर about section open कर लिया है जैसे कि आप सभी देख पा रहे होगे यहाँ पर दोस्तों personal loan आपको यहाँ पर provide किया जाता है 100% यहाँ पर digital process रहने वाला है जैसे कि आप सभी देख पा रहे हो 100% digital process रहने वाला है एक हजार रुपे से लेके दोस्तों आपको जो limit provide की जाती है यहाँ पर personal loan में एक लाख रुपे दर दोस्तों आपको यहाँ पर लिमिट provide करवाई जाती है जो दोस्तो आपको यहाँ पर turnover रहने वाला है तीन महीनों जिसे लिए कि दोस्तो यहाँ पर 6 महीनों के लिए आपको यहाँ पर turnover रहने वाला है जैसे कि आप सभी यहाँ पर देख पारे हो दोस्तो यहाँ पर RVAE और NWC registered application होने वाली है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर क्या कर रखा है मैंने already इसमें account create कर रखा है और भई मैंने यहाँ पर कापी सारे बंदों को मैंने यहाँ से इस loan application से loan दिलवा दिया है तो भई अगर भई आपको इस loan application से ऐसे loan लेना है तो भई यहाँ पर decision box में आपको link मिल जाएगी जाके दोस्तों आप पहले application को download कर लिजिए जैसी download करोगे आपके साफने ऐसा interface यहाँ पर आ जाएगा जैसा कि दोस्तों मैं अभी आपको दिखा देता हूँ भई मैंने application यहाँ पर अपने mobile में open कर लिए जैसे कि आप सभी देख पा रहे होगे अगर भई आप इसके यहाँ पर पुराने customer है या फिर दोस्तों आपने यह download कर रखे तो दोस्तों आप यहाँ पर समच चुके हैं कि application यहाँ पर कौन सी होने वाली है तो भई मैंने यहाँ पर application open कर लिए जैसे कि आप सभी देख पा रहे होगे यहाँ पर दोस्तों मेरे पास में अभी 2-3 open मेरे पास में यहाँ पर निकल कर आ रखे हैं जैसे कि आप सभी देख पा रहे होगे जो मेरे पास में यहाँ पर फर्स्ट open निकल कर आ रखे हैं दो मेहने को ट्रन ओवर है 6000 रुपे की लिमिट है इसको मैं अपने बैकाओं में इस्टेंट के स्टेंट अपने बैकाओं में ट्रांसपर कर सकता हूँ वो दोस्तो मैं अभी विल्कुल नहीं करके दिखा रहा हूँ आपको यहाँ पर 5000 रुपे की लिमिट में यहाँ पर आपको अपलाई करके दिखाने वाला हूँ जैसे कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होगे यहाँ पर दोस्तों नेचे की साध में आप स्कोल डाउन करोंगे और आपके इस पास में यहाँ पर SOW आजाएगा यहाँ पर दोस्तो 50,000 रुपे की लिमिट आपके पास में यहाँ पर मिलसकती है इस loan application से लोना एप्लिकेशन में जैसी आप इसकोल डाउन करोंगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आने के बाद में दोस्तो आपको इस पर आपको किलिक कर देना है जैसे आप इस पर click करोगे next step आपके सामने कुछ as interface आपके पास में यहाँ पर 100 हो जाएगा दोस्तों मैंने यहाँ पर क्याँ वहाँ पर मेरे पास में यहाँ पर 100 हो रहा था कि 50,000 रुपे तक आपको यहाँ पर limit मिल सकती है और भई मैंने यहाँ पर जो मेरे पास में यहाँ पर open कर लिये उसके बाद में दोस्तों मेरे पास में यहाँ पर limit आचुके है एक लाख रुपे की जैसे कि यहाँ ने अपने अपर सक्षन में mention किया वाया कि एक जार रुपे से लेगे एक लाख रुपे तक आप यहाँ से limit ले सकते हो मेरे case में दोस्तों में यहाँ पर अभी limit लेने वाला हूँ मैं अभी यहाँ पर example के थुरु में यहाँ पर 40,000 रुपे की यहाँ पर add कर देता हूँ जैसे कि मैंने यहाँ पर कर दिया है add जैसे मैंने add कर दिया है जो मेरा यहाँ पर monthly rate of interest आने वाला है 2.4% का मेरा rate of interest लगने वाला है वो भी दोस्तों यहाँ पर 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 मतर यहाँ जो आपकी यहाँ पर turnover रहने वाला है दो दो ट्रेनोवर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं जैसे जैसे कि आप सभी देख पा रहे हूँ यहाँ पर दोस्तो तीन महिनों का ट्रेनोवर मिल रहा है और दूसरा जो ट्रेनोवर मिल रहा है यहाँ पर दुस्तो छह मेंनों का आपका ट्रेनोवर मिलने वाला है अगर भaming हम बात करे एक कि यहाँ पर TMI आहेगी तो भरly AMI आपके कितनी होने वाली है तो 8,033 रुपएगी आपकी यहाँ पर TMI होने वाली है जैसे की आप सभी देक पा रहे हूं जा कि दुस्तों आप डाउनलोड कर सकते हो जैसे ही डाउनलोड कर लेते हो उसमें छोटा से एक अकाउंट के डिट करना होता है आधारगार और पहनखार के बेशेश पर वो दोस्तों आप कर सकते हो भाई मेरे पास में यहाँ पर इस इंटरफेस आ चुका है जैसे कि आप सभी देख पा रहे हूं यहाँ पर दोस्तों मेरी यहाँ पर टोटल की टोटल इंटरफेस आ चुका है यहाँ पर दोस्तों मेरे पास में यहाँ पर इंटरफेस आ चुका है यहाँ पर जो दोस्तों मेरे पास में जो लोन है मेरी जो चुकी है अभी दोस्तों मेरे को यहां पर क्या करना है एक दो मिनट का मेरे को यहां पर वेट करना पड़ेगा जैसे कि यहां पर नीचे की साइड में लिखा हो भी आ चुका है अब दोस्तों यहां पर देखता हूं में कितनी लिमिट मेरे को यहां पर अप्रूर होती है और दोस्तों कैसे में अपने बैक आउं में ट्रांसपर करता हूं तो भाई जैसी मैं यहां पर पांच मिनट वेट कर लेता हूं मेरे पास में यहां पर एसा अंटरफेस आ चुका है allow analysis for credit जो भी आपकी यहाँ पर credit history होती है उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर allow करना पड़ेगा यानि कि दोस्तों आपको यहाँ पर permission देनी पड़ेगी c detail पर आपको यहाँ पर click करना है जैसे भई आप click करोगे आपके पास में यहाँ पर as interface आ चुका है यहाँ पर दोस्तों नीचे की side में आप देख पार हो yes I agree पर आपको यहाँ पर click करना है जैसे कि मैं यहाँ पर कर देता हूँ click मैंने यहाँ पर click कर दिया है और भई मेर पास में यहाँ पर अभी मेर पास में यहाँ पर आ चुका है we are checking your credit information मैंने आपको पहले ही बता है जो भी आपकी credit history होती है वो दोस्तों यहाँ पर check out की जाती है जैसे कि मेरी अभी यहाँ पर check out की जा रही है 2 minute का मेरे पास में यहाँ यहाँ पर complete होने के लिए दोस्तों मेरे पास में अभी 2 minute का wait लगेगा यहाँ पर दोस्तों में यहाँ पर अभी wait कर रहा हूँ कि यहाँ पर 100% के 100% हो जाए जैसे कि नीचे की सैड़ी में भी यहाँ पर 64% हो चुका है जैसे ही 100% होगा तो भई मेरी limit यहाँ पर upload होके आ जाएगी इसलिए दोस्तों में यहाँ भी यहाँ पर 2 minute wait कर लेता हूँ तो भई जैसे में यहाँ पर wait कर लेता हूँ मेरे पास में यहाँ पर ऐसा interface आ चुका है यहाँ पर दोस्तों अपना back account आपको यहाँ पर check वगरा कर सकते हो यहाँ पर दोस्तों निजे की side में आपको यहाँ पर permission आपको देनी पड़ेगी दोस्तों मैं यहाँ पर अभी क्या करता हूँ यहाँ पर by content पर आपको यहाँ पर click करना है जैसे कि दोस्तों मेरे case में यहाँ आपको यहाँ पर करके दिखा देता हूँ बिल्कुल दोस्तों आपको यहाँ पर बिल्कुल लाइप प्रूप में यहाँ पर करके दिखा रहा हूँ जैसे कि आप सभी यहाँ पर देख पारे हो हैं यहाँ पर दोस्तों आपको एक अकाउंट अपना यहाँ पर चूज करना पड़ेगा है जो भी आपका account होगा वो हो जैसे कि मैरे case है मैं अभी आपको यहाँ पर करके दिखा देता हूँ जो भी मेरा bank है जो भी मेरा bank है वो दोस्तों यहाँ पर स्लेट कर लेता हूँ मेरपस में यह इसा आजाता है यहाँ पर दोस्तो मेरे पास में ओप्शन आ चुका है यहाँ पर क्या बोल रहा है कि select your salary account or primary account registered with mobile number get higher loan amount lower interest rate यहाँ पर दोस्तो मेरे पास में ऐसा इंटरफेस आ चुका है यहाँ पर दोस्तो क्या बोल रहा है कि आप यहाँ पर net banking से कर सकते हो या फिर दोस्तो आप आपको यहाँ पर upload करना पड़ेगा अपने bank statement PDM के माध्यम से यहाँ पर दोस्तो अभी मैं बिल्कुल भी यह step company बिल्कुल भी आपको करके नहीं दिखा रहा हूं क्योंको मेरे को यहाँ पर loan वगेरा कि अभी आवशकता नहीं है तो भई मैं यह step बिल्कुल भी company नहीं कर अगर आपको यहाँ पर नीड है आविशकता है पैसो की अगर आप लेना चाते हो इस loan application से तो भी इस loan application के आप यहाँ पर limit ले सकते हो अदरवाइस दोस्तो आपको यहाँ पर district box में आपको लिंक मिल जाएगी जाके दोस्तो आप application को डाउनलोड कर सकते हो application कर दोस्तों यह यहाँ से आपको डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों यह लोन application यहाँ पर rbc और nbc रिजिस्टर्ड application है जैसे कि आप से यहाँ पर सभी आपके पास सो भी हो चुका होगा जैसे कि आप सभी देख पा रहे होंगे बहुत ही उच्छी खासी लोन application है आपको यहाँ पर 100 के 100% कु देखने को मिल सकती है तो भई आई होप यह जानका रही है आपको बहुत अच्छी लेगों वीडियो चिर लाइक कीजिए अगर भई अभी तक भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जाकर इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना